हेलो हाय नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point Mohammad Yusuf Ali के संग। जी हां, आपने सही पढ़कर इस वीडियो को ओपन किया है। शिक्षकों की होने वाली है बड़ी परीक्षा, इसमें आने वा-, इसमें लाने होंगे 50% से ज़्यादा नंबर, वरना ACR होगा आपका ख़राब। जी हाँ, देखते रहिए वीडियो। अपेक्षा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी। पसंद आने पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बराबर में सब्सक्राइब के बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। <clears throat> और हाँ, शेयर भी करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से ज्ञान बढ़ता है, घटता नहीं। आ-, आज की वीडियो की तरफ हम चलते हैं। आज की वीडियो का शीर्षक है latest news for all teachers. शिक्षकों की होने वाली है बड़ी परीक्षा, लाने होंगे 50% से ज़्यादा नंबर, वरना ख़राब होगा आपका ACR। अर्थात फुल फॉर्म है इसकी एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, वार्षिक रिपोर्ट। ACR क्या है, इसे देखने की क्या प्रक्रिया है, मानव क्षमता पर इसे देखने की क्या प्रक्रिया है, किस प्रकार से देखा जाता है, सब हम आपको वीडियो में ही के अंतर्गत ही बताएंगे। ACR क्या है, इसको भी हम वीडियो के, के बीच में बताएंगे, तो देखते रहिए। चलते हैं हम। तो ACR क्या होता है, जैसे कि शिक्षकों, शिक्षकों की वार्षिक रिपोर्ट होती है, इसको बीओ साहब तैयार करेंगे और इसको आगे भेजेंगे। इसके बारे में और हम आगे चर्चा करेंगे। लखनऊ, यह, यह खबर लखनऊ से आई है। अपरिषदीय स्कूलों के प्रधान अध्यापक व शिक्षकों की वार्षिक, वार्षिक रिपोर्ट, वार्षिक गोपनीय प्रविष्टि ACR अब नंबरों के आधार पर होगी। 100 घंटों में गुरुजी का मूल्यांकन होगा और इसी के आधार पर अच्छी या खराब <coughs> अच्छी या खराब ACR होगी। तभी अभी तक परिषदीय विद्यालयों में इसके लिए कोई, कोई ठोस व्यवस्था नहीं थी। अब तक जो भी इस प्रकार की ACR की व्यवस्था, व्यवस्था होती थी <clears throat> वो अन्य कर्मचारी के लिए होती थी, अन्य डिपार्टमेंट, अन्य गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होती थी, लेकिन education डिपार्टमेंट नहीं होती थी। लेकिन अब education डिपार्टमेंट भी ये इस प्रकार की प्रक्रिया होगी, इस प्रकार की परीक्षा होगी, इस प्रकार का मूल्यांकन होगा।
अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा रेणुका कुमार की ओर से निर्देश दिए गए हैं कि पहले शिक्षक सेल्फ अप्रेजल भरेगा। अर्थात सेल्फ अप्रेजल का मतलब है <clears throat> पहले शिक्षक स्वयं मूल्यांकन करेगा, वो अपने को कहाँ पाता है। उसके बाद खंड शिक्षा अधिकारी इसकी समीक्षा करेंगे। जो एक शिक्षक ने अपना अप्रेजल भरा है, अपना मूल्यांकन किया है सौ नंबरों के अंतर्गत, फिर उसके बी ओ साहब खंड शिक्षा अधिकारी उसकी समीक्षा करेंगे कि वो अध्यापक या अध्यापकगण उस पर कितने खरे उतरते हैं। आगे बेसिक शिक्षा अधिकारी को बढ़ाया जाएगा। कौन बढ़ाएगा? ये बी ओ साहब बढ़ाएंगे। और बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा Acr को अंतिम रूप दिया जाएगा। और इसका डिसीजन कौन करेंगे? बेसिक शिक्षा अधिकारी करेंगे। जिन नौ मानकों पर शिक्षकों, प्रधान अध्यापकों का मूल्यांकन किया जाएगा और मूल्यांकन के <clears throat> नौ मानक होंगे, नौ बिंदु होंगे, उन्हीं पर आधारित यह मूल्यांकन किया जाएगा। इसमें पहला ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत अवस्थापना सुविधाओं के दस अंक होंगे। <clears throat> आपने ऑपरेशन कायाकल्प बहुत अच्छे से जानते हैं, उसके चौदह POINT भी हैं। उन चौदह पॉइंटों को आपने अपने स्कूल में किस प्रगति के साथ, किस विश्वास के साथ पूर्ण किया है, उसी के आधार पर आपको ये दस नंबर दिए जाएंगे। अगर आपने पूर्ण कर लिया है <clears throat> operation कायाकल्प तो आपको दस नंबर मिलेंगे, और अगर आपकी कमी रहती है कायाकल्प के उन बिंदुओं पर तो दस अंक नहीं दिए जाएंगे। दूसरा है साठ प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत हैं तो पाँच अंक, और अस्सी फीसदी से अधिक हैं तो अस्सी अंक मिलेंगे। अब ये दूसरा POINT जो आता है, यह आता है छात्र उपस्थिति के, छात्र उपस्थिति के लिए। अगर आपकी उपस्थिति साठ से अस्सी प्रतिशत है तो पाँच अंक मिलेंगे, और अस्सी प्रतिशत से अधिक हैं तो आपको दस अंक मिलेंगे। तीसरा है आपको प्रधानाध्यापक व शिक्षक औसत उपस्थिति का प्रतिशत साठ से अस्सी है तो पाँच अंक, और अस्सी प्रतिशत से अधिक हैं तो दस अंक मिलेंगे। अब यहाँ पर जो ये POINT आता तीसरा, ये आता है प्रधान अध्यापक और शिक्षकों के लिए आता है, उनकी उपस्थिति के लिए आता है।
जो कि उससे पहले था उपस्थित छात्र उपस्थिति के लिए, और अब ये बिंदु तीसरा है, ये अध्यापक और प्रधानाध्यापक की उपस्थिति पर आता है। तो अगर 60 से 80 प्रतिशत है तो पाँच अंक मिलेंगे और 80 से 80 प्रतिशत से अधिक अंक लेने हैं तो आपको 10 अंक लेने हैं तो 80 प्रतिशत की आपकी उपस्थिति अनिवार्य होगी, जो कि इस प्रकार की उपस्थिति तो आपकी सभी की मिल, मिलेगी ही। तो 10 नंबर तो आपको यहाँ पर ही मिल जाएँगे। चौथा बिंदु आता है आपका आउटकम के अंतिम परीक्षा में अगर विद्यालय का ग्रेड, आउटकम की परीक्षा जो होती है बच्चों की, का ग्रेड ए प्लस, विद्यालय का ग्रेड ए प्लस है तो 20 अंक, और अगर ए ए है तो 16 अंक, बी से और बी है, ग्रेड बी है तो 12 अंक, और सी है तो 8 अंक, और डी है तो 4 अंक मिलेंगे। और पांचवा आता है आपका सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण POINT, और वो बिंदु है पांचवा, दीक्षा पोर्टल। दीक्षा पोर्टल का जो हम आजकल बहुत प्रयोग कर रहे हैं, और वो प्रयोग दीक्षा पोर्टल का प्रयोग छात्रों के लिए भी हम कराएँगे, उसकी भी मॉनिटरिंग की जाएगी, मॉनिटरिंग की जाएगी और उसी के आधार पर ये नंबर मिलेंगे कि हम अपने बच्चों को दीक्षा पोर्टल का उपयोग करके कितना पढ़ा रहे हैं, शिक्षण कार्य कितना करा रहे हैं। और छठा है <clears throat> छठा सभी छात्रों को रिजल्ट उपलब्ध करवाना। तो सभी बच्चों को जब परीक्षा परीक्षा होती है तो हम उसको भी रिजल्ट उपलब्ध कराते हैं, तो ये 10 नंबर भी हमारे पूरे हो जाएंगे। इस तरह कुल 100 अंकों में मूल्यांकन कर ACR तैयार होगी। इसे मानव क्षमता पोर्टल पर भी ऑनलाइन करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ये पहले प्रक्रिया नहीं होती थी, पहले प्रक्रिया मानव क्षमता पर नहीं थी, लेकिन अब ये मानव क्षमता पोर्टल पर ऑनलाइन शुरू हो कर दी गई है। मैंने भी ये पोर्टल पर जाकर देखा था तो उस पर ये पेंडिंग पेंडिंग पाई गई थी। और आप, आप अगर इसमें जाना चाहें, इसको अपने मानव क्षमता पर पोर्टल पर जाना चाहें, इसमें देखना चाहें, तो सबसे पहले आप <clears throat> दीक्षा ऑफ दीक्षा पोर्टल इसको मानव क्षमता पोर्टल को ओपन करेंगे। और मानव क्षमता पोर्टल को ओपन करने के बाद जहां आप लीव मॉडल लिखा होता है वहां से लीव के लिए आप ऑप्शन भरते हैं। जस्ट उसी के नीचे A C R, A C R का ऑप्शन लिखा होता है, उसे आप ओपन करेंगे, उसे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने पर आप देखेंगे तो वहाँ पर 10 साल का, वहाँ पर 10 साल का आपको रिकॉर्ड मिलेगा। लेकिन वहाँ अभी ये प्रक्रिया पेंडिंग में है, पेंडिंग दर्शाएगा, <coughs> लेकिन वहाँ रिकॉर्ड जब हमें मिलेगा 10 साल का रिकॉर्ड मिलेगा। आगे बढ़ते हैं हम। इस तरह कुल 100 अंकों में मूल्यांकन कर ACR तैयार होगी। इसे मानव संपदा पोर्टल पर भी ऑनलाइन करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। 50% से कम अंक मिलने पर होगी ACR। खंड शिक्षा अधिकारी, बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा 100 अंकों में शिक्षकों का मूल्यांकन कर रिपोर्ट तैयार किया जाएगा। अब ये किस प्रकार से दिया जाएगा, श्रेणी बना, बना दी गई है, वो आप देखिए। अगर 90% से अंक, अंक मिलने पर उत्कृष्ट मिलेगा, क्या मिलेगा? उत्कृष्ट मिलेगा। और 71 से 90% अंक मिलते हैं तो लिखा जाएगा आपका अधिकम। और इकसठ प्रतिशत से 70% अंक मिलने पर उत्तम लिखा मिलेगा आपको। और 50% से 60% अंक मिलने पर संतोषजनक लिखा मिलेगा। और 50% से अंक कम मिलने पर प्रतिकूल प्रविष्टि, प्रतिकूल प्रविष्टि मिल सकती है। वह 50% से अंक हमको कम नहीं लाने हैं किसी भी हाल में। हम, हमें अपने तन मन पूरा मन योग से अपने स्कूल और स्कूल के बच्चों में लग जाना है और हमें प्रतिकूल प्रविष्टि नहीं लेनी है। अब हम बताते हैं आपको ACR रिपोर्ट क्या है, जैसा कि हमने पहले बताया था ACR रिपोर्ट क्या है। कुछ हो सकता है कुछ अध्यापक नहीं जानते हो तो उनके विषय में हम उनके लिए बता रहे हैं ACR रिपोर्ट क्या है। तो ACR रिपोर्ट की Full Form होती है एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट, जिसे हम हिंदी में कहते हैं गोपनीय Varshik gopniya prativedan। इसके बारे में बताते हैं हम। Varshik gopniya prativedan ACR प्रत्येक प्रतिवर्ष प्रत्येक वित्त वर्ष अनुसार लिखी जाती है। <clears throat> जो हमारा वित्त वर्ष होता है उसके अनुसार लिखी जाती है। जैसे 1 अप्रैल से 31 मार्च तक हमारा वित्त वर्ष कौन सा होता है, कहाँ कब से कब तक माना जाता है, 1 अप्रैल से 31 मार्च तक माना जाता है। तो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक की अवधि के कार्य व्यवहार आचरण आकलन किया जाता है। तो ये ए, एक साल की का हमारा जो रिपोर्ट होगा हमारे जो आचरण किया जाएगा, हम किस प्रकार से व्यवहार कर रहे हैं, हम किस प्रकार का काम कर रहे हैं, किस प्रकार के कार्यशैली क्या है हमारे पढ़ाने की, लिखाने की, स्कूल स्कूल में रहने की, साज सज्जा की, <coughs> उसका पूरा विवरण होगा। उसी पर हमारी रिपोर्ट होगी, उसी का हमारा आकलन किया जाएगा। आहरण संवितरण अधिकारी या कार्यालय प्रमुख का दायित्व होता है कि वह प्रत्येक तीस अप्रैल तक अपने कार्यालय के सभी कर्मचारियों की Acr तैयार करके संबंधित की निजी नत्थी में रखे। आगे Acr में कर्मचारी के विरुद्ध प्रतिकूल टिप्पणी की जा रही है तो कार्यालय प्रमुख का दायित्व है कि वह संबंधित को इस Acr का सूचना पत्र प्रदान करे। अब ये उस चीज़ में बताया गया है कि जैसे हमने पिछली बार बता पीछे बताया था कि अगर प्रतिकूल प्रविष्टि मिलती है, अगर प्रतिकूल हमें अधिकारी प्रतिकूल प्रविष्टि देता है, बीओ साहब हम हमें प्रतिकूल प्रविष्टि देते हैं, तो ये उस विषय में बताया गया है कि कार्यालय प्रमुख का दायित्व है कि Acr सूचना पत्र प्रदान करे, वह Acr उसके बारे में बताएगा हमें। और कर्मचारी अपने विरुद्ध की गई प्रतिकूल टिप्पणी को विलोपित करवाने के लिए अभ्य अभ्यावेदन दे सके, अपना उसमें स्पष्टीकरण देगा। अगर वो कोई भी बीओ साहब है, कोई भी अपना अधिकारी हैं, हमें प्रतिकूल टिप्पणी प्रतिकूल टिप्पणी करते हैं, नोटिस देते हैं, तो हमें इतना अधिकार है कि हम उसे विलोपित करा सकें, अभ्यावेदन और <coughs> उसका स्पष्टीकरण दे सकें, अपने उस प्रतिकूल टिप्पणी को, प्रविष्टि को हटवा सकें। अथवा प्रतिकूल टिप्पणी का सूचना पत्र इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि कर्मचारी अपने व्यवहार आचरण में सुधार कर सकें। अगर प्रतिकूल टिप्पणी का हमें डर रहेगा, प्रतिकूल प्रविष्टि का डर रहेगा, तो हम अपने व्यवहार आचरण को भी सुधार सकते हैं। आगे अभ्यावेदन पर सामान्य रूप से प्रतिकूल टिप्पणी विलोपित करने का अधिकार टिप्पणी अंकित करने वाले अधिकारी के सबसे पहले उच्च पद अधिकारी का होता है। अर्थात अगर हमें बीओ साहब प्रतिकूल प्रविष्टि देते हैं तो <coughs> उसे ख़त्म करने का अधिकार किसका होगा? बीएसए बीएसए साहब को होगा। अगर ये आपको ये अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।